विश्व की प्रमुख खाड़ियां। नंबर एक, बैफीन की खाड़ी। यह कनाडा और ग्रीनलैंड के मध्य आर्कटिक महासागर में अवस्थित है। नंबर दो, फंडी की खाड़ी। यह कनाडा में अटलांटिक महासागर में अवस्थित है। विश्व में सर्वाधिक ऊंचा ज्वार भाटा इसी खाड़ी में आता है। नंबर तीन, मैक्सिको की खाड़ी। यह संयुक्त राज्य अमेरिका और मैक्सिको के मध्य अटलांटिक महासागर के भाग कैरिबियन सागर में अवस्थित है। नंबर चार, गिनी की खाड़ी। यह गोल्ड कोस्ट के देशों के साथ सीमा बनाती हुई अटलांटिक महासागर में अवस्थित है। नंबर पांच, लायन की खाड़ी। यह फ्रांस में भूमध्य सागर में अवस्थित है। नंबर छह, बिस्के की खाड़ी। यह फ्रांस एवं स्पेन के मध्य अटलांटिक महासागर में अवस्थित है। नंबर सात, बोथनिया की खाड़ी। यह स्वीडन एवं फिनलैंड के मध्य बाल्टिक सागर में अवस्थित है। नंबर आठ, फिनलैंड की खाड़ी। यह रूस एवं फिनलैंड के मध्य बाल्टिक सागर में अवस्थित है। नंबर नौ, अदन की खाड़ी। यह सोमालिया तथा यमन के मध्य अरब सागर में अवस्थित है। इसी खाड़ी से होकर लाल सागर होते हुए यूरोप जा सकते हैं। नंबर दस, फारस की खाड़ी। अरब सागर से लगी हुई है ओमान की खाड़ी। ओमान की खाड़ी ओमान देश तथा अरब सागर के साथ सीमा बनाती है। ओमान की खाड़ी से लगी हुई है फारस की खाड़ी। फारस की खाड़ी के साथ अरब प्रायद्वीप के कई सारे देशों की सीमा बनती है, जैसे संयुक्त अरब अमीरात, बहरीन, सऊदी अरब, ईरान, इराक, कुवैत तथा कतर। यहाँ पर ध्यातव्य है कि ओमान देश के साथ ओमान की खाड़ी तथा अरब सागर की सीमा बनती है, न कि फारस की खाड़ी की। नंबर ग्यारह, मन्नार की खाड़ी। यह हिंद महासागर में भारत व श्रीलंका के मध्य अवस्थित है। नंबर बारह, बंगाल की खाड़ी। यह हिंद महासागर में अवस्थित है। बंगाल की खाड़ी की सीमा कई सारे देशों से मिलती है, जैसे Bharat, Bangladesh, Myanmar, Thailand. Number तेरह, सियाम की खाड़ी। इसे थाईलैंड की खाड़ी के नाम से भी जानते हैं। अंडमान सागर और सियाम की खाड़ी के बीच के भूसंधि के पार नहर बनाकर भारत और पूर्वी एशिया के बीच की दूरी को कम किया जा सकता है। नंबर चौदह, कोरिया की खाड़ी। यह जापान एवं कोरिया के मध्य जापान सागर में अवस्थित है। नंबर पंद्रह, टोनकिन की खाड़ी। यह खाड़ी दक्षिणी चीन सागर में वियतनाम एवं चीन के मध्य अवस्थित है। नंबर सोलह, जोसेफ बोनापार्ट की खाड़ी। यह ऑस्ट्रेलिया में तिमोर सागर में अवस्थित है। नंबर सत्रह, कार्पेन्ट्रिया की खाड़ी। यह ऑस्ट्रेलिया में अराफूरा सागर में अवस्थित है।